3, 2, 1 Hello dear students, question है मार दिया cot theta बराबर 7 बटा 8 तो 1 प्लस sin theta ब्रेकाट में 1 माइनस sin theta और 1 प्लस sin theta बटे का 1 माइनस cos theta का मान गयाद करना है पहला तो question यह है, दूरा question है मारा cot square theta का मान गयाद करना है Hello friends, इसको हम 2 बिदी से हल कर सकते हैं बिदी से हल कर सकते हैं चलिए पर्थम बिदी से हल कर लेते हैं हल पर्थम बिदी पर्थम बिदी से हल करने के लिए यहाँ पर question दिया हुआ है 1 प्लस sin theta एक bracket में और दूसरे में 1 माइनस sin theta बटे का 1 प्लस cos theta bracket में 1 माइनस cos theta यहाँ पर a माइनस b और a प्लस b के जैसा फार्मेट रिखा हुआ इसलिए हम इसका सूत लगा सकते हैं ति यह ब्रावर हो जाएगा a square माइनस b square के यहाँ से आ जाएगा एक ब्रिकाट में 1 प्लस b और एक ब्रिकाट में 1 माइनस b ति ब्रावर हो जाएगा one square minus sin square theta के ब्रिकाट यहाँ से आ जाएगा one plus cos theta और one cos theta से one square minus cos square theta के यहाँ से one के square one आएगा minus sin square theta हो जाएगा बटे का one minus cos square theta हो जाएगा यहाँ पर sin square theta plus cos square theta बराबर 1 होता है अगर हम sin को पक्षांदर कर दे 1 की ओर तो हो जाएगा cos square theta बराबर 1 minus sin square theta यहाँ पर 1 minus sin theta की जिखाँ पर हम cos theta रख सकते हैं यहाँ पर 1 minus sin square theta है तो यह बराबर हो जाएगा यहाँ यहाँ से sin square को नपक्षांदर करके cos square को पक्षांदर कर दे sin square theta बराबर हो जाएगा 1 minus cos square theta यहाँ पर आए 1 minus cos square theta इसके जिखाँ पर हम रख सकते हैं sin square theta तो हो जाएगा sin square theta और sin बटा cos का मान होता है cot theta के बराबर कि हाँ पर हो जाएगा cot square theta क्योंकि दोनों का square लगा हुआ है और हमें cot theta की value पहले से दे रखिए 7 बटा यहाँ से हो जाएगा 7 बटा 8 का whole square तो 7 का square हो गया 49 और 8 का square हो जाएगा 64 यह हो गया दूसरा हो जाएगा cot square theta दे रखा है दूसरा question इसको लिख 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 है कि हाँ से cot theta की value दे रखिए हमें cot theta बराबर दे रखा है 7 बटा 8 cot square की रख करना इसलिए हो जाएगा 7 बटा 8 का whole square तो cot theta का मान हो जाएगा 7 ता मन चास बटे 8 रहे 64 प्रोब्ड चलिए से कंड मेर्स से हल कर लिख लिख लिखे है दूत्य बदी जोते बेदी में कॉट त्रीटा कमाल दे रखा है यहां से 7 बटा 8 दे रखा है रख लेते हैं 7 बटा 8 कॉट त्रीटा ब्राव होता है आधार बटा लंप जायेगा आधार बटा लंप चलिए समकोट तरीपेज बना लेते हैं ए, बी, सी यहाँ पर कॉड़ B नभियन्स का कॉड़ है इसके सामने के पुज़ा हो जाएगी कर्ड और यहाँ पर कॉड़ ठीटा लिए गया है ठीटा हमाने इतने सी है तो इसलिए यह हो गया आधार और यह हो गया पुज़ा लंब यहाँ से आजाएगा पर फ़रा कुश्चन है यहाँ से आधार कमान साथ दे रखा है तो अधार बरा हो जाएगा शाथ और लंब कमान दे रखा है आठ तो जाएगा आठ और कड कमान हमें नहीं दिया हुआ है चलिए पैथा गोरस परमेस निकाल लेते हैं परिथा गोरज परमे से हो जाएगा करड़ का स्क्वाइर बराबर आधार का स्क्वाइर प्लस लंब का स्क्वाइर यहाँ पर करड़ का मान ग्याद करना है यहाँ से लेकर स्क्वाइर तो हो जाएगा एसी का स्क्वाइर बराबर आधार का मान दिया हुआ है साथ तो हो जाएगा साथ का स्क्वाइर प्लस लंब का मान दिया हुआ है तो हो जाएगा आठ का स्क्वाइर तो यहां से ac square ब्राबर आ जाएगा 7 के square 49 प्लस 8 के square 64 यह ब्राबर हो जाएगा यहां से ac square ब्राबर आ गया 113 अगर हम ac कुण यदि ac का square हटा दी तो हो जाएगा ac ब्राबर अंडर रूट 113 यहां से card command आ गया रूट का 113 चलिए है पहला night कुश्चन अंकर लेते हैं पहला कुश्चन दे रखा है 1 plus sin theta 1 तो 1 नएस time theta बैटे का 1 plus cos theta 1 माइनस cuando theta पहला कुश्चन है 1 plus sin theta ब्रेकट में 1-cos 1-sinθ ब्रेका 1-cosθ ब्रेकट में 1-cosθ यहाँ पर हम पहले value लिख लेते हैं यहाँ पर लंब कमान आठ आया है यहाँ पर लंब कमान आठ आया है आधार कमान 7 और कर्ड कमान अंडर रूट 13 आया है लंब कमान आया है 7 आधार कमान आया है 8 और कर्ड कमान आया है अंडर रूट 13 चलिए यहाँ पर लगते हैं तो यहाँ पर लंब बटा कर्ड तो चाहिए कर 7 बटा अंडर रूट 13 एक ब्रिकट में दूसरे में हो जाएगा 1 माइनस शाइन थिटा कमान 7 बटा रूट 13 बटे का 1 प्लस कॉस्ट थिटा कमान होता है अंडर बटा कर्ड तो आठ बटा रूट 13 आठ बटा रूट 113 एक ब्रिकट में और दूसरे में हो जाएगा 1 माइनस आठ बटा अंडर रूट 13 यह ब्राबर हो जाएगा इसके पहले हम A प्लस B और A माइनस B का शोत्र समझा चुके हैं आपको यह ब्राबर होता है A स्क्वाइर माइनस B स्क्वाइर के तो यहां से 1 का स्क्वाइर हो जाएगा माइनस बटा अंडर रूट तेरा का स्क्वाइर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे दोनों जगा सेम वेलो दी हुई है अंडर रूट एक सुट तेरा का स्क्वाइर बटे का वन का स्क्वाइर प्लस माइनस माइनस आठ बटा अंडर रूट 13 का स्क्वाइर यह ब्रावर हो जाएगा 1 का स्क्वाइर आएगा 1-7 का स्क्वाइर 45 बटे अंडर रूट 13 का स्क्वाइर हो जाएगा 113 बटे का 1 का स्क्वाइर हो जाएगा 1-8 का स्क्वाइर 64 बटे का अंडर रूट 113 का स्क्वाइर हो जाएगा 130 यहां से 130 कुमन से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो हुजाएगा 113 मैनस 49 बटे का 113 रेगा बटा 113 मैनस 64 बटे का 113 जहाँ पर 113 सबसे उपर चिला जायेगा और यह 133 ना जायेगा ब्राबर हो जायेगा यह ब्राबर हो जाएगा 113 में इसे 49 घटाने पर बचेगा 64 64 एंटु का 113 बटे का 113 में इसे 64 घटाएंगी तो बचेगा 49 उड़े 113 यहां 113 से 113 कैंसिल हो जाएगा तो यह ब्राबर आ जाएगा 64 बटा 49 प्रॉब्ड दूसरा कोर्शन कर लेते हैं इसे दूसरा कोर्ट इसक्वाइर थीटा तो हो जाएगा कोर्ट का मानेस कोर्ट इसक्वाइर थीटा कोर्ट थीटा ब्राबर होता है आधार बटा लंब दुनुका को यहां से आधार की वैलू दिभी है 8 तो जाएगा 8 बटे लंब की वैलू दिभी है 7 इसाथ हो जाएगा 7 का दूनुका इसक्वाइर तो आठ का स्कॉर हो जाएगा 64 बटे का साथ का स्कॉर हो जाएगा 49 प्रॉब्ड घृंक्यू झाल झाल झाल